Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Mahatma Gandhi on Non-Violence. क्यों पढ़ेंगे? टॉपिक की पहले सिग्निफिकेंस समझो। पिछले वीडियो में हमने आपको क्या बताया? पिछले वीडियो में एक सवाल दिया था। सवाल क्या था? Can violence promote peace? क्या आप वायलेंस की मदद से शांति को स्टैब्लिश कर सकते हो? सोचो दो मिनट के लिए। तो आप वायलेंस की मदद से कभी भी शांति को स्टैब्लिश नहीं कर सकते हो, पीस को स्टैब्लिश नहीं कर सकते हो। ठीक, मतलब आप शॉर्ट टर्म में तो कर भी लोगे वायलेंस की मदद से, आप क्या करते हो, रिवोल्यूशन ले आते हो, सारी चीजें, लेकिन लॉन्ग टर्म में वो एक्ट जो रहेगा, ठीक है, अगर आप वायलेंट होते हो तो लॉन्ग टर्म में वो आप ही के लिए सेल्फ डिफीटिंग टाइप से रहेगा। तो इस सेंस में हम क्या कहेंगे कि वायलेंस से किसी का भला नहीं हुआ। ठीक है, तो अब आपको एक चीज तो समझ में आ गई और ये हमने आपको बताया भी था, जो पैसिफिस्ट होते हैं ना, पैसिफिस्ट के लिए क्या रहता है, सबसे बढ़िया तरीका है, अ, Non-Violence. ठीक है, non violence is the best way out, pacifist लोग ये मानते हैं। अब वो एक थ्योरी हो गई। अब थ्योरी के लिए आपको क्या करना होगा, थिंकर्स को समझना होगा। तो उस थ्योरी को समझने के लिए आप थिंकर्स को पढ़ोगे। ठीक है, ये सारी चीज मैं आपको चैप्टर वन से ही बताते आ रहा हूं कि पॉलिटिकल थ्योरी पढ़ रहे हो तो theory, theory is nothing in the absence of thinkers. ठीक है, क्योंकि थिंकर्स ने थ्योरी इवॉल्व करी है ना। तो वैसे ही जब Non-Violence को समझना है तो आप थिंकर्स को समझो, और थिंकर्स को समझना है तो सबसे बड़े Non-Violence के थिंकर्स हमारे यहां थे। ठीक है, तो Mahatma Gandhi का पर्सपेक्टिव देखेंगे हम Non-Violence पे। कहानी समझ में आ गई यहां तक? इतनी मैंने आपको कहानी समझा दी है, अब आगे टॉपिक समझते हैं हम। क्लियर? देखो क्या है, आपने दो पॉपुलर सेइंग सुनी होगी, दूसरी वाली शायद ना भी सुनी हो, आज सुन लोगे। ठीक है, लेकिन एक चीज तो पक्का सुनी होगी, बोली भी होगी कभी ना कभी। और क्या, मजबूरी का नाम Mahatma Gandhi. क्या होता है ना, अधिकतर हम फंस जाते कहीं सिचुएशन में जहां हम कुछ नहीं कर पाते, जहां हम हेल्पलेसनेस वाली सिचुएशन में होते हैं कि मतलब बस असहाय है, हम कोई हमारी मदद नहीं कर रहा, तो हम फिर क्या मुंह बनाते हुए, बड़ा बिगड़ा हुआ सा मुंह बनाते हुए क्या बोलते हैं कि मजबूरी का नाम Mahatma Gandhi. अब देखो, हम इसलिए बोलते थे क्योंकि सुनते आए हैं, ठीक है, कि जब मजबूरी में फंसो तो बोलते हैं ना मजबूरी का नाम Mahatma Gandhi. ठीक है, और अगर उस पर सौ, मतलब जैसे अब आपके कह लो कॉमर्स वाले बच्चे जो हैं, ठीक है, और आपके जो साइंस वाले बच्चे हैं जो नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है, नहीं पढ़ रहे in the sense political theory नहीं पढ़ रहे, वो अपने अपने सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं ना, तो वो आज के बाद भी आगे भी जीवन में इसी तरह से इस्तेमाल करते जाएंगे ये शब्द, मजबूरी का नाम Mahatma Gandhi. लेकिन कभी दो मिनट रुक के सोचा है कि हम शब्द यूं ही बोल देते हैं, लेकिन इसके पीछे सोच क्या रही होगी? ऐसा आखिर कहा क्यों जाता? गांधी जी मजबूर थे क्या? नहीं ना, मजबूर थोड़ी ना था, वो तो बहुत मजबूत थे, तो मजबूती का नाम Mahatma Gandhi कहा जाना चाहिए। ठीक, देखो ये चीज को, ये जो पॉपुलर सेइंग है या फिर कह सकते हैं ये जो, अ, सिंपल सा लाइट आइडिया जो है, लाइट सेइंग है, ठीक है, लोग यूं ही कह देते हैं ना, उसका एक बहुत मतलब वो सोसाइटी का सोचने का तरीका बताती है आपको, ठीक है, और उसमें क्या गल-, गलत है, क्या कमी है, वो मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, ऐसा नहीं कहना चाहिए। चलो समझते हैं, देखो क्या है। ठीक, the tendency to equate helplessness with non violence and non violence with Gandhi ji, ठीक है, is leading to this idea, मजबूरी का नाम Mahatma Gandhi. कैसे, वो समझो अब जरा। क्या होता है ना, देखो Non-Violence को हम अधिकतर हेल्पलेसनेस से जोड़ के दे देते हैं। कैसे जोड़ देते हैं? मतलब जो आदमी सक्षम होगा, जिसके अंदर शौर्य होगा, जिसके अंदर क्या होगा, जिसके अंदर कह सकते हैं साहस होगा, जो जो थोड़ा सा वायलेंट नेचर का होगा, वो तो लड़ भिड़ के अपना हक ले लेता है, ठीक है। तो उसे हम हेल्पलेसनेस वाली सिचुएशन में डालेंगे, बोल देंगे कि ऐसा नहीं बोलेंगे कि वो हेल्पलेस है, ठीक है, हेल्पलेसनेस वाली पोजीशन में है वो। क्यों? क्योंकि वो सक्षम है उतना कि वो अपने हिसाब से चीजें कर लेता है, ठीक है, he is in a strong position. लेकिन अगर कोई ऐसा इंसान है, ठीक है, कोई अगर ऐसा इंसान है जो कुछ नहीं कर सकता है, जो असहाय है, जिसकी कहीं से मदद नहीं हो रही है, तो फिर वो क्या बोलेगा, भैया हम तो नॉन वायलेंस का प्रिंसिपल अडॉप्ट करेंगे, जो हो रहा है जैसा हो रहा है चलने दो, ठीक है। तो यहां पे उसकी हेल्पलेसनेस को मजबूरी से जोड़ दिया गया है, ठीक है। तो helplessness is equated with non violence, मतलब आप नॉन वायलेंस का कब इस्तेमाल करते हो, जब आप असहाय होते हो, ठीक है। नॉन वायलेंस को क्या माना गया है, एक बहुत ही वीक प्रिंसिपल टाइप से माना गया, ठीक है, वीक प्रिंसिपल टाइप से माना गया है, बोल रहा हूं मैं, ये नहीं बोल रहा हूं है, ठीक, कहानी समझना। और अब दिखती बात है, नॉन वायलेंस को आप किससे जोड़ देते हो, नॉन वायलेंस को Mahatma Gandhi से जोड़ देते हो, आगे ना समझ में। तो our tendency to equate helplessness with non violence and non violence with Gandhi ji, ठीक है। अब जब इस तरह से चीजों को जोड़ देते हो ना, तो उसके चलते क्या होता है, उसके चलते आपने एक ये पॉपुलर सेइंग इवॉल्व कर दी, क्या, कि मजबूरी का नाम Mahatma Gandhi, मतलब आपने मजबूरी को किससे जोड़ दिया, हेल्पलेसनेस से, हेल्पलेस को आप, हेल्पलेसनेस को आपने नॉन वायलेंस से जोड़ दिया, ठीक है, और नॉन वायलेंस को आपने Mahatma Gandhi से जोड़ दिया, तो यहां पे मजबूरी का नाम Mahatma Gandhi. इस तरह से हम क्या है, हमारा समाज जो, हमारी सोसाइटी जो बोलते आ रही है, ठीक है। और ये जब ऐसा कहते हैं ना, तो the underlying, underlying current of this light remark is the widespread view that non-violence is the way of weak. और जब आप ये स्टेटमेंट बोलते हो तो इससे आप क्या दर्श-, दर्शाना चाहते हो, क्या बताना चाहते हो, पता है कि नॉन वायलेंस जो है is the way of weak, जो कमजोर होते हैं वो नॉन वायलेंस में विश्वास रखते हैं। एक तरह से ऐसा आप क्या करते हो, मैसेज पहुंचाते हो जब आप ये शब्द कहते हो तो, ठीक। लेकिन ऐसा है नहीं, ऐसा में ऐसा है नहीं, क्यों? क्योंकि Gandhi ji rejected this understanding and articulated an altogether different philosophy of non violence, ठीक है। गांधी जी ने जिस तरह से नॉन वायलेंस की जो फिलोसॉफी दी है ना, तो वो वीक के लिए नहीं दी है। अभी आगे आपको समझ में आएगा जब ये वाला स्टेटमेंट मैं प्रूव करूंगा कि मजबूती का नाम Mahatma Gandhi होता है, वीक के लिए नॉन वायलेंस नहीं होता है कभी भी, ठीक है। वीक के लिए कभी नॉन वायलेंस नहीं होता। नॉन वायलेंस जो है it is the tool of, uh, courageous people, ठीक है, जिनके अंदर अंदर से साहस होता है वही नॉन वायलेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे, वो भी क्लियर हो जाएगा। तो Gandhi ji rejected this, uh, understanding and articulated an altogether different philosophy of non-violence. तो गांधी जी ने अपनी एक अलग ही फिलोसॉफी नॉन वायलेंस की दी है, जिसके चलते नॉन वायलेंस क्या है, नॉन वायलेंस को आप ये नहीं कह सकते it is the way of weak, ठीक है। कैसे वो भी समझ में आएगा। देखो हम यूजुअली नॉन वायलेंस को क्या समझ लेते हैं, नॉन इंजरी। जैसे आपको मैंने पीस की डेफिनेशन स्टार्टिंग में जब हम, जब हमने स्टार्ट किया था तो पीस इज इक्वल टू हमने क्या देखा था, peace is equal to absence of non violence. लेकिन ऐसा नहीं है ना, एब्सेंस ऑफ वॉर कहा था, सॉरी, ठीक है। तो peace is equal to absence of war, तो उसमें आपने देखा था कि नहीं, Peace का तो एक ब्रॉड मीनिंग भी होता है। तो वैसे ही Non-Violence का मतलब सिर्फ इतना नहीं होता कि आप किसी को इंजरी मत पहुंचाओ, ठीक है, आप किसी को हार्म मत करो तो आप नॉन वायलेंट हो, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो Gandhi ji change this meaning in two fundamental ways. तो गांधी जी ने Non-Violence को और ब्रॉडली एक्सप्लेन किया है, और ये जो मीनिंग है कि Non-Violence is equal to non injury, इसको इन्होंने क्या किया, चेंज किया दो फंडामेंटल वेज में। दो तरीके जो हैं या फिर दो आइडिया जो Mahatma Gandhi जिस तरीके से Non-Violence को एक्सप्लेन करते हैं वो समझो क्या है। देखो, एक तो क्या है कि आपने class टेंथ में Mahatma Gandhi के बारे में बहुत पढ़ा है, ठीक है, class टेंथ में पढ़ा, छोटी क्लासेस में पढ़ता है, तो आपने देखा उनका जो, उनके जितनी भी फिलोसफीज है, उनके जो भी मॉडल्स रहे हैं, जैसे सत्याग्रह का आइडिया जो रहा, तो वो अपने आप में कैसे आइडियाज है, वो, अ, ट्राइड एंड मतलब कह सकते हो कि सक्सेसफुली इंप्लीमेंटेड टाइप से प्रिंसिपल्स रहे हैं, ठीक। साउथ अफ्रीका में रिजल्ट अच्छा आया, इंडिया में अच्छा रिजल्ट आया उनके सारे म-, मॉडल्स का, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है, आप अगर देखोगे सत्याग्रह हो गया, ग्राम स्वराज हो गया, जो भी दूसरे प्रिंसिपल्स है, तो सारी चीजें जो बड़े-बड़े मूवमेंट्स उन्होंने जो करवाए तो वो बेस्ड थे Non-Violence के प्रिंसिपल के ऊपर। तो Non-Violence अपने आप में खोखला प्रिंसिपल नहीं है, एक अंदर से बहुत ठोस है, ठीक है। उसके पीछे क्या है, एक कह सकते हैं एक, एक प्रॉपर थिंकिंग, एक प्रॉपर थॉट है, ठीक है। तो क्या है देखो, तो Gandhi ji for him non violence, for him, ठीक है, गांधी जी फॉर हिम नहीं, या फिर फॉर गांधी जी, ठीक है, for Gandhi ji non violence meant not just refraining from causing physical harm, mental harm और लॉस ऑफ लाइवलीहुड, ठीक है। गांधी जी के लिए सिर्फ इतना नहीं था कि Non-Violence का मतलब आप किसी को फिजिकल हार्म मत पहुंचाओ, उससे भी बढ़ के था। क्या था उससे बढ़ के? तो it also meant giving up even the thought of harming someone, ठीक है। मतलब उन्होंने बोला कि Non-Violence आपके एक्ट से ही, अ, साबित नहीं हो जाता कि मतलब आप किसी को हार्म नहीं पहुंचा रहे, इसका मतलब आप नॉन वायलेंट हो, ऐसा नहीं है। वो क्या कहते हैं कि Non-Violence का मतलब ये नहीं है सिर्फ कि आप कोई फिजिकल हार्म मत पहुंचाओ, Non-Violence में यह भी इंक्लूड होता है कि आप सोचो तक मत, ठीक है, मतलब आप ऐसा सोचोगे भी नहीं कि किसी को हार्म पहुंचाना है, ठीक। तो it, uh, non violence meant giving up even the thought of harming someone, ठीक है, किसी को हार्म पहुंचाने का विचार भी दिमाग में नहीं आना चाहिए, तब सही मायने में आप Non-Violence के प्रिंसिपल का इस्तेमाल करते हो, ठीक है। For him causing did not mean doing the harm oneself, ठीक है। तो और इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप, अ, कॉजिंग का मतलब ये नहीं कि आप खुद हार्म पहुंचा रहे हो तो आप नॉन, अ, वायलेंट हो, और अगर आप हार्म नहीं पहुंचा रहे हो, आप सिर्फ सोच रहे हो, आप किसी को प्रोवोक कर रहे हो, तो आप ने कुछ नहीं किया ना, तो आप नॉन वायलेंट ही कहलाओगे। नहीं, बहुत ब्रॉड डेफिनेशन दी, ठीक है, और वो अपने शब्दों में बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन करते हैं उस चीज को। I would be guilty of violence, ठीक है, तो वो बोलते हैं कि मैं अपने आप को एक तरह से अपराधी मानूँगा, मैं अपने आप को क्या मतलब वो गिल्ट फील करते हैं वायलेंस की। कब? ऐसा नहीं, देखो वो खुद किसी को वायलेंस पहुंचाएँगे तब तो वो डायरेक्ट, अ, मतलब कह सकते हैं कि दिखता हुआ फिजिकल वायलेंस हो रहा है, ठीक है, लेकिन वो क्या कहते हैं, I would be guilty of violence if I helped someone, ठीक है, अगर मैं किसी की मदद भी करता हूं, वायलेंस पहुँचाने में दूसरे को, ठीक है। तो if I help someone in harming someone else और if I benefited from a harmful act, ठीक है, अगर मैं किसी की मदद भी कर रहा हूँ किसी को दूसरे को हार्म पहुँचाने में, तो भी मैं अपने आप को गिल्टी फील करूँगा। और इसके अलावा भी अगर किसी ने किसी का बुरा किया और उसमें मुझे कुछ फायदा हो गया, किसी ने वायलेंस का इस्तेमाल किया उससे मुझे कुछ फायदा हो गया, तो भी मैं अपने आप को गिल्टी महसूस करूँगा, ये Mahatma Gandhi कहते हैं। तो वायलेंस को सिर्फ आप विजिबल एक्ट तक मत छोड़, लगा के देखना कि आप विजिबली अगर आप वायलेंस पहुँचा रहे हो किसी को, फिजिकली आपको दिख रहा है कि आप मार रहे हो, पीट रहे हो, तो ही वायलेंस होगा, नहीं। उसके अलावा उन्होंने बोला कि सोच से, फायदों से, नुकसान से, हर चीज में वायलेंस अगर आपको फायदा पहुँचा रहा है, ठीक है, वायलेंस की मदद से आप अगर आपका भला हो रहा है, तो आप, अ, नॉन वायलेंट प्रिंसिपल्स को सही तरह से, अ, सीख नहीं पाए हो, नॉन वायलेंट प्रिंसिपल्स को सही तरह से जी नहीं पाए हो आप, ठीक है। तो ये जो पूरा सिस्टम उन्होंने बताया ना, तो it is somewhat similar to the structural violence. अब स्ट्रक्चरल वायलेंस में आपने क्या देख क्या है, पेट्रियार्की में कहीं से कहीं तक कोई वायलेंस ऐसा देखा जाए विजिबली दिख नहीं रहा है, लेकिन उसके अंदर क्या है, समाया हुआ है वो, ठीक है। It is in the roots of the society. अगर आप कॉलोनियलिज्म को देखोगे तो वो भी एक तरह का वायलेंस है, डायरेक्ट वायलेंस नहीं दिख रहा होगा लेकिन वो रूट्स में समाया हुआ है। रेसिज्म में एक तरह का वायलेंस है ना, तो वो स्ट्रक्चर की जो बात कर रहे हैं तो वो भी यहाँ पे बोलते हैं कि Non-Violence का मतलब सिर्फ ये नहीं कि फिजिकल विजिबल एक्ट हो, Non-Violence तो स्ट्रक्चरल वायलेंस की तरह होना चाहिए, ठीक है। अगर आप Non-Violence के प्रिंसिपल को, अ, कह सक-, कह सकते हैं फॉलो करते हो तो आपको उसको स्ट्रक्चरल वायलेंस के फॉर्म में देख के क्या करना होगा, उसको, अ, एक तरह से नेग्लेक्ट करना, नेग्लेक्ट नहीं कहेंगे हम उसको, एक तरह से क्या करना होगा, आपको रिजेक्ट करना होगा, ठीक है, उसको आपको रिजेक्ट करना होगा। वायलेंस किसी भी फॉर्म में नहीं होना चाहिए, ठीक है। और दूसरा चीज, दूसरी चीज क्या कहते हैं देखो, तो the second major change, the second major change that Gandhi ji introduced was to give, uh, was to give the idea of non-violence as a positive meaning. अब क्या है, अगर आप जैसे देखोगे, मैंने आपको बताया मजबूरी का नाम Mahatma Gandhi, तो लोग क्या समझ के चलते हैं, लोग ये मान के चलते हैं कि Non-Violence एक नेगेटिव मीनिंग के साथ मतलब कैरी कर रहे हैं कि Non-Violence से कुछ नहीं होता है, आप जब हेल्पलेसनेस वाली सिचुएशन में रहते हो तब Non-Violence आपका रास्ता होता है। Non-Violence को एक नेगेटिव मीनिंग दे दिया उन्होंने कि Non-Violence क्या है, कम में है, ठीक है, उसको कम आंका जा रहा है, क्लियर। तो अब क्या होता है, जैसे Non-Violence is not causing harm but it was not enough, ठीक है, अगर आप Non-Violence को सिर्फ इतना देख के चलोगे कि Non-Violence से आप किसी को हार्म नहीं पहुंचाओगे तो अपने आप में सफिशिएंट नहीं है। समझ में आ रहा है ना कि इसकी नेगेटिव, अ, मीनिंग थी, लेकिन Mahatma Gandhi क्या है, उसको एक पॉजिटिव मीनिंग देना चाहते हैं। कैसे कि आप अगर इतना सोच के चल रहे हो कि Non-Violence is equal to not, not causing, uh, causing harm, ठीक है, तो it is not, ahimsa required an element of conscious compassion, ठीक है। तो Mahatma Gandhi क्या कहते हैं यहाँ पे कि आपको Non-Violence ऐसा नहीं है कि वो वीक का रास्ता है, या फिर Non-Violence ऐसा नहीं है कि आप जब हेल्पलेसनेस वाली पोजीशन में रहोगे तभी Non-Violence को इस्तेमाल करोगे। Non-Violence बहुत बड़ी चीज है, ठीक है। Non-Violence में अहिंसा, जैसे Non-Violence मतलब अहिंसा हो गया, तो ahimsa requires an element of conscious कंपैशन, कॉन्शियस कंपैशन मतलब क्या है कि आपको, अ, सचेत रूप से, कॉन्शियस मतलब सचेत रूप से, खुले दिमाग से आपको क्या करना होगा, लोगों के साथ में कंपैशनेट होना पड़ेगा, लोगों के दुख में दुख समझना होगा, लोगों के सुख में सुख समझना होगा, ठीक है। वो ऐसा नहीं कि जब आप निसहा-, असहाय रहोगे, आपकी कोई मदद के लिए नहीं आएगा, तब आप नॉन वायलेंस का एक तरह से चादर ओढ़ लोगे। वो आपको अपने सचेत दिमाग से हमेशा लोगों के लिए सोचना, अ, सोचने को प्रेरित करेगा, ठीक है। आप जैसे पहले, अ, पहला जो फंडामेंटल एस्पेक्ट बताया उन्होंने, तो उसमें क्या दिखाया कि सिर्फ किसी को इंजरी पहुँचा देना नॉन वायलेंस नहीं होता है, इंजरी ना पहुंचाना नॉन वायलेंस नहीं होता है, ठीक है। आपको क्या करना होता है, हर तरह से एक स्ट्रक्चरल फॉर्मेट में वायलेंस को क्या करना होगा, रिजेक्ट करना होगा, तब आप सही तरह से नॉन वायलेंट का मीनिंग समझोगे, ठीक है। और उसमें दूसरी चीज वो ये बताते हैं कि ahimsa required an element of conscious compassion, ठीक है। तो अब नॉन वायलेंस जो है गांधी जी के लिए क्या कहता है, देखो तो उनका अगर आइडिया समझे मोटा माटी हम, तो इस तरह से वो कहते हैं non violence meant a positive and active pursuit of wellbeing and goodness, ठीक है। तो पॉजिटिव और active pursuit of wellbeing and goodness, तो आप सभी के बारे में सोच के जब आप इस प्रिंसिपल को अडॉप्ट करते हो ना, तो आप इसके चमत्कार देखते हो। कैसे चमत्कार देखते हो कि जब हम सबके बारे में सोच के, अ, वायलेंस को रिनंसिएट कर देते हैं, वायलेंस को छोड़ देते हैं ना हम, तो उससे क्या होता है, उससे अल्टीमेटली सोसाइटी में सब जगह पीस आ जाती है। जैसे बताया मैंने आपको कि एक जो नॉन वायलेंट थिंकर रहेंगे तो वो उनका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव पीस को ही स्टैब्लिश करना रहेगा, ठीक। फिर क्या होगा, those who practice non violence must exercise physical and mental restraint under the gravest provocation, ठीक। ग्रेवेस्ट प्रोवोकेशन मतलब आपको कोई कितना ही प्रोवोक कर ले, आपकी कोई कितनी ही चाबी भर ले, प्रोवोकेशन मतलब क्या कि आपको उत्साहित करे कि ओहो देख उसने ऐसा बोल दिया, इसने ऐसा कर दिया, नहीं तो मार भी दिया, नहीं तो पीट भी दिया। तो आपको दोनों ही फॉर्मेट में, ठीक है, फिजिकल और मेंटल रिस्ट्रेन रखना होगा अपने दिमाग पे, अपने दिल पे, ठीक है, अपनी बॉडी पे आपको काबू रखना होगा कि आपको कोई कितना ही प्रोवोक कर ले, आप वायलेंस का इस्तेमाल नहीं करोगे, ठीक है। मुन्ना भाई में क्या बोलता है कि एक चाटा कोई आपको मतलब गाल दिखा, मतलब चाटा मारे तो दूसरा गाल दिखा देना, इस पे मार दिया, उस पे मार दिया, अब क्या आप कोई गाल नहीं बचा तो अब हाथ उठा देना, ऐसा नहीं है। कितना ही प्रोवोकेशन हो जाए आपको क्या करना होगा, मेंटल और फिजिकल रिस्ट्रेन रखना होगा। ये Mahatma Gandhi Non-Violence के थ्रू कहना चाहते हैं। Non violence is an extremely active force that has no room for cowardice and weakness, ठीक है। मतलब क्या है कि डरपोकिता जो होती है ना उसके लिए और वीकनेस के लिए नॉन वायलेंस तो बना ही नहीं है। Mahatma Gandhi लास्ट में ही बोलते हैं एक्सट्रीमली एक्टिव फोर्स है जिसमें कॉवर्डिस और वीकनेस जो है, ठीक है, जो वीक है, जो डरपोक है, वो लोग इस चीज का इस्तेमाल कर ही नहीं सकते। इसके लिए आपको स्ट्रेंथ चाहिए रहेगी। तो आप जो स्टेटमेंट स्टार्टिंग में पढ़ के आए थे, मजबूरी का नाम Mahatma Gandhi, वो अपने आप में क्या होता है, वो अपने आप में यहाँ पे इनहेरेंटली जैसे अगर आप देखोगे तो उसमें डिफेक्ट आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो सम गांधीयंस, जो गांधी जी के फॉलोवर, जो गांधी जी के प्रिंसिपल को समझते हैं ना, तो some Gandhians say that the popular saying cited at the outer should be changed to मजबूती का नाम Mahatma Gandhi. क्यों? क्योंकि आप देख रहे हो ये स्ट्रॉन्ग का प्रिंसिपल होता है नॉन वायलेंस, वीक का नहीं होता है। तो गांधीयंस जो बोलते हैं कि ये जो आप इनिशियली जो स्टेटमेंट पढ़ के आए हो ना कि मजबूरी का नाम Mahatma Gandhi, ठीक है, तो उस लाइट रिमार्क को चेंज किया जाना चाहिए और मजबूरी की जगह मजबूती होना चाहिए, मजबूती का नाम Mahatma Gandhi होता है। तो ये पूरी कहानी थी, ठीक है, जो मैंने आपको समझाई। इससे आपको क्या समझ में आया? Mahatma Gandhi का पर्सपेक्टिव समझ में आया। किस चीज पर Mahatma Gandhi का पर्सपेक्टिव समझ आया? ऑन Non-Violence. क्लियर हुआ? तो ये सारी कहानी हमने पढ़ी, जानी, समझी। आशा करता हूं आपको समझ में आई चीजें। क्लियर है? तो हमारा चैप्टर का एक पार्ट यहां पे कंप्लीट होता है। मतलब आपने पहले तो देख लिया पीस क्या है, फिर आपने जैसे वायलेंस और पीस के बीच का रिलेशन देखा, तो मैंने आपको पिछले वीडियो में टॉपिक समझाया, अब मैंने आपको आइडिया भी समझा दिया, थिंकर का क्या पॉइंट ऑफ व्यू रहता है, Mahatma Gandhi on Non-Violence, इस चीज को हमने समझा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे, चैप्टर का अगला पार्ट पढ़ेंगे, मतलब जिसमें हम देखने वाले हैं पीस और स्टेट के बीच में कैसा रिलेशन है। मतलब अल्टीमेटली अब आप जब एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी में रहते हो तो आपको चीजों को, जितने भी आइडियाज आप पढ़ रहे हो पॉलिटिकल थ्योरी में, सबको डेमोक्रेटिक जो सिस्टम है, एक पूरा डेमोक्रेसी है, गवर्नमेंट है, ठीक है, तो उसके साथ रिलेट करके देखना होगा। वो सारी चीजें हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। आशा करते हैं यहां तक चीजें आपको समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है, feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर class फोर्थ से class ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.